फ्रेंड्स, मैं बता रहा हूँ आपको घर पर देसी घी बनाना। घर पर देसी कैसे बनाया जाता है कि हम दूध को लेते हैं और दूध को उबाल लेते हैं और फ्रीज में रख देते हैं और रात में जो मलाई जम जाती है, सुबह उसे मलाई उतार ली जाती है और एक हफ्ते की मलाई, ये ताज़ी मलाई इकट्ठा कर लेते हैं और एक हफ्ते की मलाई हो जाती है फ्रिज में ही, तो उसको जो है ब्लेंडर की सहायता चला जाते हैं और बहुत ही अच्छा मक्खन निकलता है और ये खाने में स्वादिष्ट है और इसमें कोई मिलावट नहीं है। और मक्खन हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। इसमें vitamin A, D, E and K और भी बहुत से पौष्टिक तत्व होते हैं। तो मक्खन का सेवन भी डायरेक्ट कर सकते हैं, मगर मैं आपको बताऊंगा घी बनाना। मक्खन मैंने इकट्ठा करके कढ़ाई में रख लिया है ये, और इसमें अभी जो थोड़ा सा वे रह गया है, वे मतलब थोड़ा सा लिक्विड रह गया है इसमें, जो कि वे प्रोटीन होती है। इसको मैं थोड़ा सा अलग करूँगा। ये वे है, हालांकि बाई प्रोडक्ट है, और इसको भी हम जो है ये भी खाने में फ़ायदेमंद है और इसको खाया जा सकता है। और ये जो है इसमें क्या होती है, इसमें केसीन प्रोटीन ज़्यादा होती है और लैक्टोज होता है और पानी होता है। फैट की मात्रा बहुत ना के बराबर रह जाती है। और अगर ये फ्रेश क्रीम है और ये फ्रेश मलाई है तो ये भी वे इस्तेमाल किया जा सकता है, जैसे कढ़ी बनाने में या रायता बनाने में इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। अभी थोड़ा सा वे जो है मक्खन में और रह गया था, उसे ये निथार रहे हैं, निथार के इसे पूरा निकाल लेंगे। इसके बाद जो है घी को जो है कढ़ाई में ही, उसी कढ़ाई में जो है मेल्ट किया जाएगा। ये अभी घी नहीं बना, ये मक्खन है। मक्खन को मेल्ट करेंगे तो मेल्ट करके क्या होगा, इसके अंदर के फैट ग्लोब्यूल्स निकल के बाहर आ जाएंगे और ये मक्खन बहुत जल्दी पिघल जाता है। मगर हमको 105 टेम्परेचर तक गर्म करना है इसको, और करीब 10 मिनट गर्म करना है। घर के घी में बस एक कमी है कि इसकी लाइफ ज़्यादा नहीं होती, क्योंकि ये ज़्यादा देर ये पक्का घी नहीं होता है। मक्खन पिघल रहा है, मक्खन पिघल कर देखिए ये घी बाहर आ जाएगा। और इसमें जो मक्खन में प्रोटीन है, ये बनना चल रहा है, प्रोटीन है, लैक्टोज है, वो जल जाता है। जल के या तो ब्राउन हो जाएगा या ब्लैक हो जाएगा। ये मक्खन पूरी तो उबल गया है, घी बनना है। घी बनकर जो है बहुत ही सुंदर और देसी घी बनेगा और घी हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। हमको करीब एक डेढ़ चम्मच घी हर व्यक्ति को खाना चाहिए। ये हमारी हार्ट को मजबूत करता है, हमारे वजन को कम करता है और बहुत बीमारियों में फ़ायदेमंद है और बॉडी को ग्लो करने में फ़ायदेमंद है। घी बन जाएगा, घी को उनका अब ये तो घी बन गया है, मगर इसके नीचे जो है प्रोटीनियस मैटर रह गया है, जो कि थोड़ा जला हुआ है या ब्राउन है। जब मैं दिखा रहा हूँ को ये जो ऊपर है, जो मेल्टेड फॉर्म में है, वो घी है। इसको किसी कपड़े की छन्ने की सहायता से डबल फिल्टर से छान लिया जाएगा और घी तैयार है। घी तैयार। Thank you for watching my video.